अगर आप अगर आप सी और या नीट कहने का मतलब नेपाल की मेडिकल के प्रिपरेशन या इंडिया की मेडिकल के प्रिपरेशन या किसी भी देश के मेडिकल के प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आप किसी भी देश के मेडिकल के प्रिपरेशन कर रहे हैं या किसी भी इंट्रांस कॉम्पिटिटिव इंट्रांस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो तो आपको दो ठो जो मेजर चीज़ है वो तो ज़रूर करना पड़ेगा। पहला बात कि मिनिमम जो स्टडी आवर्स है वो आपको हाई होना पड़ेगा। जो मिनिमम आप जो स्टडी आवर्स करते हैं वो हाई होना चाहिए होना चाहिएगा। कम से कम करने का मतलब कि जे आपको मेडिकल के प्रिपरेशन करें जाए नीट की या सीई की, तो आपके लिए मिनिमम जो स्टडी आवर्स है वो कहने का मतलब टेन आवर्स होना चाहिए, होना ज़रूरी है। टेन आवर्स होना ही ज़रूरी है, कम से कम टेन आवर्स आपको होना ज़रूरी है। जैसे कि आपको फर्स्ट बात कि आप जैसे कि ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं तो वो वीडियो सब देखकर जो जैसे कि फोर आवर्स सिक्स आवर्स की जो आपकी क्लासेस हो रही है वो सिक्स आवर्स और प्लस फोर आवर्स जो सेल्फ स्टडी घर में होना ज़रूरी है अगर आप किसी भी मेडिकल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो, या सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो भी कहने का मतलब मिनिमम आपको टेन आवर्स की नेसेसरी है या मिनिमम स्टडी आवर्स होना जरूरी है। और मैक्सिमम में कहने का मतलब कि आप एवरी डे अबव टेन आवर्स कर सकते हैं, जितना आप चाहें उतना कर सकते हैं, लेकिन मिनिमम टेन आवर्स जरा रखना जरूरी है। फर्स्ट बात हो गया। सेकेंड में कहने का मतलब कि एक और चीज़ आपको जो ज़्यादा ज़रूरी है वो कहने का मतलब कि जो आपके पास्ट ईयर जो पी वाई क्वेश्चन बोला जाता है, पास्ट ईयर यदि आप नीट के कर रहे हैं प्रिपरेशन तो नीट के जो पास्ट ईयर क्वेश्चन है वो करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। अगर आप सी के लिए कर रहे हैं, नेपाल के मीन्स MBBS Nepal के लिए कर रहे हैं, तो नेपाल में जो जो क्वेश्चन पास्ट ईयर के आए हैं तो वो करने के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। ये दो ठो आप काम करने मतलब कि कंपलसरी है, ये करना ही पड़ेगा। मिनिमम स्टडी आवर्स आपका above ten hours per day होना चाहिए। और कहने का मतलब जो एक आपको क्वेश्चन जो स्ट्रैटेजी है क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का एक वो आपको हाई होना चाहिए। कहने का मतलब कि उसका जो पी वाई क्वेश्चन है वो प्रैक्टिस करना चाहिए। इसी तरह से बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो मैं छोटा-छोटा वीडियो में बनाकर बताते रहता हूँ। अगर आप इसी तरह से इंट्रांस एग्जाम टिप्स के बारे में या मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में नॉलेज गैदर करना चाह रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आशा करेंगे कि आपको आने वाले दिन में भी ऐसे ही बहुत नॉलेजेबल वीडियो और मिलते रहेंगे। See you guys in next video. Take care. Bye bye. Have a good day.